नमस्कार दोस्तों, मैं Umang कुमार सिंह स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel exam nagri में। और हम लोग 32 चैप्टर पढ़ चुके हैं, 33वां आज पढ़ेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है, लेकिन इससे पहले मैं आपको एक बात बता देता हूं। अ, बहुत सारे लोग कमेंट बॉक्स में कह रहे हैं कि सर लुसेंट आप इतनी देर से क्यों लाते हैं वीडियो, या क्यों इतना देर होता है, या बहुत कुछ है। देखिए, लुसेंट में आपको बोर्ड पे तो मैं पढ़ा नहीं रहा हूँ मैं, ना ही मेरे पास डिजिटल बोर्ड है, मुझे लिखना पड़ता है और लिखने के लिए समय थोड़ा सा लग जाता है। वो समय निकल नहीं पाता क्योंकि हमारी शिफ्ट वैसी है, हमारा काम वैसा है, ऑफिस में हम ये काम कर नहीं सकते हैं। तो आपको थोड़ा सा ये सब चीज़ें समझनी होगी। आप मुझे समझेंगे तभी हम सब मिलकर आगे बढ़ पाएंगे। तब तक पढ़ने के लिए आपके पास बहुत कुछ है। आपको अपना जो है समय प्रबंधन खुद करना होगा कि अगर हमारे पास लुसेंट के वीडियो नहीं आ रहे हैं तो या तो हम रिवाइज़ कर लें, या तो हम कुछ और पढ़ लें, या तो मैथ्स पढ़ लें, या तो साइंस पढ़ लें, या फिर जो आगे सर पढ़ाने वाले हैं उसी को पढ़ लें। बहुत कुछ है। तो कभी एक चीज़ पे कम्प्लीटली निर्भर मत रहिए, हमेशा खुद कुछ ना कुछ क्रिएटिव करते रहिए खुद। चलिए, लाऊंगा, आधा ही नोट्स बना है, आधा और बाकी है। बायोलॉजी ओनली दो, ओनली दो दिन में, दो, दो दिन के क्लास में ख़त्म करेंगे। 20 पेज ही बायोलॉजी है लुसेंट में। तो चलिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है बत्तीसवां, और बत्तीसवां चैप्टर जो है, अगर मैं नोट्स की बात करूं तो ये नोट्स मैंने 266 से 268 तीन पेज में ख़त्म किया है। अरे भैया, इस चैप्टर का नाम क्या है? तो इस चैप्टर का नाम है नवोदित राष्ट्र के समक्ष चुनौतियाँ। जब एक नया देश बनता है, इससे संबंधित प्रश्न आते रहते हैं मेंस में और कई जगह, तो आपको ये चीज़ समझ लेना है। और इतने अच्छे तरीके से मैं आपको समझाने वाला हूँ कि जैसे मैंने एक बार में पढ़ के समझ लिया, आप भी इस वीडियो को एक बार में देख के समझ जाएंगे। बस पूरा देखना, छोटा चैप्टर है, कहीं भागने की ज़रूरत नहीं है, जल्दीबाजी की ज़रूरत नहीं है, बड़ी आराम से समझ जाएंगे। अध्याय 33, नव-, नवोदित राष्ट्र के समक्ष चुनौतियाँ। छोटे छोटे चैप्टर है। मैंने बताया कि लास्ट का जो दो चैप्टर है इसका बहुत बड़ा है। लास्ट के दो चैप्टर में भाई साहब 160 पेज में दो चैप्टर हैं, तो वो सब हम लोग पढ़ेंगे। चलिए देखते हैं। तो और एक और सबसे बड़ी चीज़ कि आज मैप का भी यूज़ करूंगा थोड़ा सा, ताकि आपको ये डेटा जो है ना, ये समझने में परेशानी ना हो। ये चित्र आपके सामने रहेगा तो आप बड़े अच्छे से मेंस में इसका जिक्र कर सकते हैं भारत का नक्शा बना के। तो चलिए बिना देर किए हुए मैं शुरू करता हूँ ये चैप्टर, और चैप्टर का नाम है नवोदित राष्ट्र के समक्ष चुनौतियाँ। जरा ध्यान दे के पढ़िएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, और बड़ी ही मतलब सब चैप्टर से ज़्यादा मज़ा आने वाला है आपको इस चैप्टर में। तो जब नया राष्ट्र बना हमारा भारत, तो बहुत सारी चीज़ें आपको ऊपरी तौर पे पता होनी चाहिए।
कि कौन-कौन सी चुनौती आई थी। मैंने कुछ चुनौतियों को यहाँ पे हाईलाइटेड किया है और सबसे पहले लिख दिया है ये छह चुनौतियाँ। सबसे पहला चुनौती था सीमा निर्णय का। अरे भैया, जब हम भारत और पाकिस्तान अलग कर रहे हैं, भारत और भारत से पाकिस्तान निकल रहा है, तो सभी जानते थे कि पाकिस्तान एक मुस्लिम बहुल क्षेत्र बनने जा रहा है। भले ही उस समय जिक्र नहीं था, भले ही उस समय छूट थी कि चलो जिसको जहाँ जाना है जाओ, जितने हिंदू को पाकिस्तान जाना है और जितने मुस्लिम को हिंदुस्तान आना है, लेकिन सबसे बड़ी समस्या थी सीमा निर्णय, क्योंकि भारत में जो हिंदू और मुस्लिम की जनसंख्या थी वो एक दूसरे में मर्ज हुई थी। ऐसा नहीं था कि एक तरफ का जनसंख्या केवल मुस्लिम था, एक तरफ केवल हिंदू था, बांट दो। तो सबसे पहले सीमा कहाँ, ये लाइन जो है एलओसी, ये कहाँ खींची जाए, ये सबसे बड़ी चुनौती थी। अच्छा, सांप्रदायिक दंगे प्रभावित क्षेत्र, देखिए उस समय सांप्रदायिक दंगे हुए, हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान, मुसलमान सिख में मारा काटी हुई, तो उन जो दंगाई जो क्षेत्र थे उनको कैसे उनका प्रबंधन किया जाए, ये बहुत बड़ी समस्या थी। कैसे दंगों को रोका जाए, कहाँ से सेना लगाया जाए, क्योंकि अभी तो बंटवारा ही हो रहा था। उसके बाद तीसरा जो था सैन्य साज सामान का विभाजन। ये सैन्य, सैन्य मतलब जो उतने भी सेना से संबंधित चीज़ें थी, तोप हैं, गोले हैं, बारूद हैं, इन सब चीज़ों का जो है सबका एक एक का विभाजन करना था। तो ये बहुत बड़ी चुनौती थी कि इसको आधा आधा कैसे किया जाए। उसके बाद शरणार्थी का पुनर्वास एवं बंदोबस्त। ये शरणार्थी कौन, ये, ये जो था, ये मैं स्टार मार्क कर देता हूँ, ये समस्या दोनों देश के लिए थी, भारत और पाकिस्तान। ऐसे लोग जो पाकिस्तान से भारत में आए थे, लाखों लोग, लगभग 60 लाख व्यक्ति या 60 लाख से भी ज़्यादा लोग आए थे, और फिर हिंदुस्तान से जो लोग पाकिस्तान गए, तो पाकिस्तान के समक्ष चुनौती कि ये जो शरणार्थी हैं, रिफ्यूजीज, इनको कितने दिन तक कैंप में रखेंगे, इनके पुनर्वास और का व्यवस्था करना होगा, इनका बंदोबस्त करना होगा, इनको रोजगार की व्यवस्था करनी होगी, इनको शिक्षा की व्यवस्था करनी होगी। इतने सारे लोग घर से बेघर हैं। तो ये जो शरणार्थी थे भारत से पाकिस्तान जाने वाले और पाकिस्तान से भारत आने वाले, ये दोनों ही देशों के लिए इनका पुनर्वास और बंदोबस्त बहुत बड़ी चुनौती थी। अच्छा, उसके बाद अन्य संसाधनों का विभाजन। अन्य संसाधन में जैसे टेबल, कुर्सी, मेज, पुस्तक, वही मेज और टेबल एक ही बात हुआ, जि-, जितनी भी चीज़ें, अलमारी तक कि कैसे आधा आधा किया जाए, सबको जो है एक निश्चित अनुपात में बांटना था, तो ये भी था। और सिविल सरकार तथा कर्मचारी, अब कुछ कर्मचारी जो मुस्लिम थे उनकी पूरी प्रॉपर्टी जो थी हिंदुस्तान में थी, कुछ कर्मचारी हिंदू थे उनकी पूरी प्रॉपर्टी कहाँ थी, पाकिस्तान में थी। तो ये कर्मचारी जो थे इनको छूट दी गई थी कि अपनी मर्जी से अपना क्षेत्र चुन लीजिए, डोमिनियन स्टेट में कोई भी स्टेट चुन लीजिए, इंडिया चाहे पाकिस्तान।
तो इनको ये छूट दी गई थी। तो इनका विभाजन करना एक बहुत बड़ी समस्या थी, क्योंकि कुशल कर्मचारियों की ज़रूरत, आवश्यकता भारत और पाकिस्तान दोनों की थी। और सिविल सरकार, सरकार में जितने लोग थे उसमें किसको किसको जो है कितने लोग इच्छुक हैं पाकिस्तान सरकार में जुड़ने की और कितने लोग इच्छुक है भारत सरकार में रहने की। तो ये सिविल सरकार तथा कर्मचारियों का विभाजन, अन्य संसाधनों का विभाजन, शरणार्थी का पुनर्वास एवं बंदोबस्त, सैन्य समा साज सामान का विभाजन, सांप्रदायिक दंगे प्रभावित क्षेत्र और सीमा निर्णय, ये छह जो थे इसके बारे में हम कंप्लीटली जिक्र करने वाले हैं इसमें। और जो भारत में सरकार बनी थी उसका भी जिक्र करेंगे, कैसे जो है रेड क्लिफ जो आ, सीमा निर्धारित हुई थी उसमें कहाँ कहाँ समस्या आई थी उसका भी हम लोग जिक्र करने वाले हैं। तो ये मोटे तौर पे हमने समझ लिया कि एक नवोदित राष्ट्र जो होता है, नया राष्ट्र, उसके सामने इस तरह की चुनौतियां हमारे भारत पाकिस्तान जब अलग हुआ था तो इस तरह की चुनौतियां सामने आई थी। चलिए अब हम शुरू करते हैं ये चैप्टर को। ये भूमिका हो गई। स्वतंत्र भारत का पहला दिन कैसा था? पहले दिन के बारे में सबको ही जानना चाहता है, हुआ क्या था भाई उस दिन। तो समय था 14 अगस्त 1947 मध्यरात्रि, मतलब बस कुछ ही मिनट बचे थे 12 बजने में और 15 अगस्त आने में। और उस दिन जवाहरलाल नेहरू ने एक स्टेटमेंट दिया था कि आज हम दुर्भाग्य के एक युग का अंत कर रहे हैं। मतलब इतने दिनों से जो दास्ता चली आ रही थी उसका हम अंत कर रहे हैं। स्टेटमेंट दे के दे देगा किसका स्टेटमेंट था? जवाहरलाल नेहरू का। कब हुआ था? तो देश आज़ाद होने के जस्ट पहले, ये 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मध्यरात्रि को उन्होंने कहा था। इसमें उन्होंने यह भी कहा था कि गरीबी, अज्ञानता, अवसर की असमानता को हम लोग पूरी तरह से मिटाने का प्रयास करेंगे। उसके बाद एक और उन्होंने क्या कहा था कि एक समृद्ध, शक्तिशाली, लोकतांत्रिक, प्रगतिशील देश बनाने का संकल्प लेंगे। ये सारी पॉजिटिव बातें बोली गई थी। समय आ गया भैया, बज गए बारह, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस देश आज़ाद हुआ और देश के में एक मंत्रिमंडल का गठन हुआ। प्रधान थे जे एल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री, और उन उन सहित उनको मिला के कुल जो है पंद्रह लोगों ने शपथ लिया था। कितने लोगों ने शपथ लिया था? पंद्रह लोगों ने। 26 जनवरी 1950 तक जो सी राजगोपालाचारी थे वो गवर्नर जनरल रहे थे। ये अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल थे। और अंतिम ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन थे? तो वो माउंटबेटन थे। तो सी राजगोपालाचारी जो है ये कब तक रहे थे? 26 जनवरी 1950 तक, जबकि देश में देश एक गणतंत्र राज्य घोषित हुआ था। उसी दिन हम लोग गणतंत्र दिवस हाल ही में हमने मनाया है। तो ये कौन-कौन लोग थे जरा जानते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। अगर ये जो लोग हैं ना, इनमें अगर आप इनके व्यक्तित्व के बारे में जानते हैं, इनके बारे में जानते हैं, तो आपको इसमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन नहीं जानते हैं तो फिर याद करना पड़ेगा। जैसे देखिए, प्रथम है जवाहरलाल नेहरू। पहले ये तो प्रधानमंत्री थे, सबको ही जानता है। आई बड़ा विदेश घूमते थे, बड़ा इनको विदेश घूमना पसंद था, जैसे हमारे मोदी जी घूमते हैं, तो विदेश मामले भी अपने हाथों में रखे थे, कॉमनवेल्थ भी अपने हाथों में रखे थे, और वैज्ञानिक स्वभाव के थे, बड़े पढ़े लिखे थे, तो वैज्ञानिक अनुसंधान अनुसंधान भी इनके हाथ में था। हो गया याद। इनके चरित्र के बारे में जानिए, इनकी इनका इतिहास अगर आपको पता है तो पता चल जाएगा कि इनको कौन सा मंत्रालय मिला होगा। वल्लभ भाई पटेल, ये वल्लभ भाई पटेल जो थे हमेशा देश के प्रति बहुत ही ज़्यादा, मतलब एकदम देश टूटे ना, हमेशा इनका यही रवैया रहता था। तो इन्हें बनाया गया उप प्रधानमंत्री सलाह देने के लिए कि कहीं प्रधानमंत्री कुछ हो जाए तो जवाहरलाल सॉरी सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है आ जाएंगे। गृह मंत्री, सूचना मंत्री और प्रसारण मंत्री इनको बनाया गया था। घर घर में सूचना और घर घर जो है बात फैलाना, मतलब इनका जो है पूरा काम था घर के अंदर की चीज़ों को देखने का। तभी इन्होंने भारत के एकीकरण में बहुत बड़ा योगदान दिया था। भारत के कई क्षेत्र पाकिस्तान में जाना चाहते थे, इन्होंने इनकी यही हैं जिन्होंने रोका था। तो ऐसे हम डिस्कशन कर लेते हैं ना तो हमें याद हो जाता है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, इनका संबंध इनको शिक्षा चाहिए था, शिक्षा के पक्षधर थे ये, शिक्षा मिला। जॉन मथाई, जॉन मथाई Railway एवं परिवहन। अब सरदार बलदेव सिंह, इनका नाम क्या है? बलदेव, है ना, बल के देव, यानी बहुत ताकत इनके पास था, इसलिए इनको रक्षा मंत्री बनाया गया। जयराम दास दौलत राम, दौलत, हमारी दौलत कौन थी? खेती। भारत एक कृषि प्रधान देश है, तो खाद्य एवं कृषि। जगजीवन राम, ये समझ सकते हैं श्रम मंत्री थे, labour minister. C H Bhabha वाणिज्य मंत्री। अमृत कौर, अमृत हमें मिल जाता है तो हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहता है, तो अमृत कौर स्वास्थ्य मिनिस्टर, स्वास्थ्य मिनिस्टर माफ कीजिएगा, हेल्थ मिनिस्टर, शिक्षा मंत्री, स्वास्थ्य मंत्री। आगे देखते हैं रफ़ी अहमद किदवई, ये थे संचार। नरहर विष्णु गॉडगिल, विष्णु भगवान हर चीज़ का निर्माण करते हैं, तो निर्माण, खाद्य, ऊर्जा। आर के शनमुगम चेट्टी, साउथ इंडिया के लोग बड़े ही हिसाब किताब में पक्के होते हैं, तो वित्त मंत्री। के सी नियोगी, ये राहत एवं पुनर्वास, ये नियोगी एक जो था ना, आगे हम लोग पढ़ेंगे, ये इन्हीं के अध्यक्षता में जो है जितने भी शरणार्थी आए थे उनके उनकी व्यवस्था करने के लिए एक आयोग गठित किया गया था, नियोगी आयोग, के सी नियोगी आयोग। तो इसलिए इनको राहत एवं पुनर्वास का मंत्रालय दे दिया गया था। अंबेडकर को जानते हैं आप लोग, बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर, विधि कानून मंत्री। श्यामा प्रसाद मुखर्जी, उद्योग एवं आपूर्ति। तो देखिए मुखर्जी बंगाल से हैं और बंगाल में बड़ा उद्योग था अंग्रेजों का, तो उद्योग एवं आपूर्ति। तो ऐसे करके आप एक से दो बार देखिएगा ना तो सब आपको याद हो जाएगा, रटने की आवश्यकता नहीं है।
अब देखिए, स्वतंत्र भारत के सामने प्रमुख रूप से अभी तीन समस्या मुंह बाके खड़ी थी। इस तीनों समस्या के बारे में जरा सुनिएगा, खाली आप कथा सुनिए, बाद में शंख बजाएंगे, आरती भी होगा, आपको याद हो जाएगा सब कुछ। पहली समस्या तत्कालिक समस्या क्या थी, मतलब उस समय समस्या, तत्कालिक मतलब तत्काल समस्या जिसको हम लोग ख़त्म कर सकते हैं थोड़ा सा प्रयास करके। क्या था? भारतीय रियासतों का क्षेत्रीय एवं प्रशासनिक समन्वय। उस समय छोटी छोटी रियासतों में हमारा देश बटा हुआ था, छोटी छोटी रियासतों में हमारा देश बट चुका था। तो इस इसका जो प्रशासन था वो बहुत ही इम्पोर्टेंट था कि कैसे सबको एक करके प्रशासन चलाया जाए। महाराष्ट्र का कुछ हिस्सा एमपी में घुस गया है, एमपी का कुछ हिस्सा यूपी में घुस गया है, हमारा जो है बीच में फिर दूसरा रियासत है, फिर आगे दूसरा रियासत है, कैसे प्रशासनिक व्यवस्था की जाए, ये बहुत बड़ी समस्या थी। दूसरा था सांप्रदायिक दंगा, मतलब ये ठीक हो सकता था तुरंत प्रयास करने पर, दंगे भी कंट्रोल हो सकते थे। सम तो तत्कालिक समस्या में वही समस्या है जो उस समय तत्काल थी और तत्काल खत्म की जा सकती थी। साठ लाख शरणार्थी के पुनर्वास की चुनौती थी। और नया नया जब देश बना ना तो देश अभी खड़ा हो रहा है, देश में अभी वित्तीय समस्या है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, पूंजी कम है, अब धीरे धीरे देश को आगे बढ़ना है, तो कोई भी प्रकार का युद्ध देश नहीं करना चाहेगा। वहीं पाकिस्तान जो था वो हमेशा युद्ध करने को तैयार रहता था, क्योंकि उसका खोने के लिए कुछ था ही नहीं, वो भारत को तोड़ना चाहता था, भारत को कमज़ोर करना चाहता था। लेकिन भारत का प्रयास क्या था कि पाक से जो युद्ध जो है वो टालने की चुनौती थी, किसी तरह पाक से युद्ध को तत्काल टाला जाए। तो ये कुछ चुनौतियाँ थी, तत्कालिक चुनौतियाँ, तत्कालिक समस्या। अच्छा, मध्यावधिक समस्या, ऐसी समस्या जो कुछ समय लगता लेकिन ठीक हो जाता, मतलब थोड़ा अधिक समय लगता है, ये तो तुरंत होने वाला था, इन सब में समय लगता है। संविधान तैयार करना, एक लंबा समय लगा संविधान तैयार करने में, लेकिन हुआ कि नहीं। लोकतांत्रिक राजनीतिक व्यवस्था कायम करना और निर्वाचन करने कराना, चुनाव कराना, तो ये सब था कि इसमें थोड़ा समय लगता है, ज़्यादा समय, लेकिन ये हो जाता। लेकिन एक था तीसरा जो समस्या था वो दीर्घकालिक। अब देखिए, एक कम समस्या वाला तत्कालिक कारण, तत्कालिक कारण बस अब समझ लीजिए, तत्कालिक कारण आपको ये याद हो जाए, रटने की जरूरत नहीं है। मध्यावधि यानी मीडियम फेज में समाप्त होने वाला, और दीर्घावधिक समस्या अधिक समय तक। तो दीर्घावधि क्या था? राष्ट्रीय एकीकरण। भाई राष्ट्र को एक करना ये बड़ी मुश्किल काम था, आज तक एक नहीं हुआ, आज तक लोग जो हैं वो मतलब टूट ही रहे हैं, भारत को तोड़ना ही चाहते हैं। आर्थिक विकास, इसमें भी बहुत अधिक समानता था, और निर्धनता आज भी कायम है, आज भी जो है भारत में निर्धनता बहुत अधिक है। तो ये सब दीर्घावधिक समस्या थी, ये समस्या इतनी आसानी से समाप्त होने वाली नहीं थी।
तो अभी हमने ये सम, समस्याओं के बारे में देखा। अच्छा चलिए कुछ अन्य समस्या अन्य समस्याएं या अन्य चुनौतियां। अब हम उन छह चुनौतियों के बारे में जिक्र करेंगे जो हमने पहले सबसे पहले हेडलाइन में पढ़ा था। सीमा निर्णय पहला था रेड क्लिफ सीमा। रेड क्लिफ भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा है। ये सीमा जो है निर्धारित करने के लिए एक कमेटी बनाई गई थी, उस कमेटी के अध्यक्ष थे सर रेड क्लिफ, है ना, सर रेड क्लिफ। और यहाँ पे क्या था कि दो दो उसमें मुस्लिम तथा हिंदू न्यायाधीश रखे गए थे। समय दिया गया था छः सप्ताह के अंदर आप सीमा निर्धारित कीजिए। लेकिन दिक्कत ये थी कि उस क्षेत्रों में हिंदू मुस्लिम के अलावा सिख भी थे, केवल हिंदू मुस्लिम रहते थोड़ा सा ठीक रहता। और और उससे बड़ी समस्या थी पवित्र स्थल का बंटवारा, बहुत मुश्किल काम था, क्योंकि कुछ पवित्र स्थल बीच पाकिस्तान में थे और मुस्लिमों के कुछ पवित्र स्थल बीच हिंदुस्तान में थे, तो इनका बंटवारा करना बहुत मुश्किल काम था। 12 अगस्त 1947 को इसकी रिपोर्ट आई, लेकिन रिपोर्ट को 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पढ़ा गया। ठीक है। दूसरा, सांप्रदायिक दंगों से प्रभावित क्षेत्र। अगस्त 1946 में दंगा शुरू हो गया था, जब लोगों को लगा कि भारत पाकिस्तान अलग होने वाले हैं, दंगा शुरू हो गया। रेड क्लिफ रेखा क्षेत्र में सर्वाधिक, यानी जितने भी रेड क्लिफ एरिया, मतलब रेड क्लिफ एरिया मैं दिखाता हूँ आपको कहाँ था, मैप में देखेंगे। ये जो लाल वाला जो चिन्ह आपको दिख रहा है ये रेड क्लिफ एरिया है, रेखा है। ये, ये पाकिस्तान का क्षेत्र है, ये अफगानिस्तान है। तो ये जो था, ये लाल से मैंने जो किया है ये है रेड क्लिफ लाइन। जी हाँ, तो इसके आसपास यानी जम्मू कश्मीर ले ले, पंजाब ले लीजिए, गुजरात ले लीजिए, राजस्थान ले लीजिए, इन सब जगहों पे सबसे ज़्यादा दंगे हुए। ठीक है, एक लाख अस्सी हज़ार व्यक्ति लगभग मारे गए। ये रिपोर्ट गलत मानी जाती है, इससे अधिक मारे गए थे, लगभग इतना कहा गया है। बंगाल में जो है गांधी जी के उपवास के कारण शांतिपूर्ण रहा। बंगाल में गांधी जी बैठे हुए थे और उपवास करके बैठे हुए कि हिंसा कीजिएगा तो हम मर जाएंगे। तो गांधी जी के उपवास के कारण, वहाँ गांधी जी की उपस्थिति के कारण वहाँ का जो वातावरण था थोड़ा शांत था। बिहार में अक्टूबर 1946 में दंगा हुआ। हिंदू सिख ये थे और मुस्लिम एक तरफ थे, तो हिंदू मुस्लिम और सिख मुस्लिम इन्हीं में दंगा होता था। तीसरा है सैन्य तथा साज सामान का विभाजन। देखिए 17 अगस्त 1947 को ब्रिटिश सैनिकों ने जो है भारत छोड़ना शुरू कर दिया, आज़ादी की घोषणा हो गई, अब शुरू हो गए लोग जाना। सैन्य बल, मशीनरी, उपकरण, भंडार के लिए इन सब का विभाजन करना था, तो ये बहुत बड़ी समस्या थी। एक एक चीज़ को काट के तो बंटवारा किया नहीं जा सकता है। यहाँ तक कि प्लेन है, जितने भी फाइटर जेट है, जो भी है, सबका बंटवारा करना था, हेलीकॉप्टर का बंटवारा, हर चीज़ का, त्रिपाल तक का बंटवारा करना था। तो सैन्य तथा साज समाज का सामान का विभाजन।
उसके बाद शरणार्थियों का पुनर्वास तथा बंदोबस्त। अब देखिए, दोनों सरकार के लिए चुनौती थी। मैंने ये पहले ही बताया था कि दोनों जगह ये समस्या थी, क्योंकि इधर से भी लोग गए थे वहाँ, उधर से आए थे तो इधर से भी लोग वहाँ गए थे। जनसंख्या का कोई व्यवस्थाबद्ध आदान प्रदान नहीं था कि कितनी जनसंख्या कहाँ जाएगी, बस बोल दिया गया था जिसको मन है अभी ही अपना देश चुन ले, है ना। तो ये नहीं था कि इतने ही लोग जाएंगे, जनसंख्या का कोई व्यवस्थाबद्ध आदान प्रदान नहीं था कि आप हमें इतना लोग दीजिए हम आपको इतना लोग देंगे। राहत एवं पुनर्वास मंत्रालय को इसकी जिम्मेवारी दी गई। राहत और पुनर्वास मंत्रालय ने क्या किया, जितने भी छोड़े गए घर थे, जैसे कि जो हिंदू पाकिस्तान में थे उन्होंने जो घर छोड़ा था, तो जो मुस्लिम आए उनको मिल गया, जो मुस्लिमों ने हिंदुस्तान में अपना घर छोड़ा था उनको जो है उनका घर किसको अलॉट कर दिया गया, जो पाकिस्तान से जो हिंदू आए थे। तो ऐसे करके उनको उस घरों में विस्थापित तत्काल किया गया। छोड़ी गई संपत्ति की रक्षा सरकार द्वारा की गई। वैसे लोग जो हिंदुस्तान से पाकिस्तान तो चले गए, लेकिन उनकी संपत्ति जो है वो भारत में है और वो सुरक्षित उसको रखना चाहते हैं, तो उसकी रक्षा की जिम्मेदारी किसको दी गई, सरकार को दी गई। तभी तो लोग कहते हैं कि भाई हमारे यहाँ जो है सैफ अली खान या फिर कुछ बड़े-बड़े मुस्लिम मिलेनियर्स हैं, उनकी संपत्ति पाकिस्तान में अभी भी सुरक्षित है। तो ये सरकार की जिम्मेदारी थी। अच्छा, अन्य संसाधन में सरकारी दस्तावेज, टेबल, कुर्सी, पुस्तकालय आदि सबकी जो है एक निश्चित अनुपात में बंटवारा, आधा आधा नहीं करना था, क्योंकि भारत तो बड़ा था, पाकिस्तान छोटा था। तो 10 में से 4 पाकिस्तान, 6 भारत, ऐसे रखते थे। 10 में से 3 पाकिस्तान, 7 भारत के पास, ऐसे रखा जाता था। सिविल सरकार तथा कर्मचारियों का विभाजन, सभी सिविल सेवकों को उनकी इच्छा के अनुसार, उनकी इच्छा के अनुसार डोमिनियन स्टेट चुनने का अधिकार दिया गया। 1,60,000 कर्मचारियों का आदान प्रदान हुआ, समझ सकते हैं। सार्वजनिक ऋण का बंटवारा, जी हाँ, सार्वजनिक ऋण मतलब जो आप कर्ज लिए हैं, मान लीजिए भारत पर 1000 करोड़ का कर्ज है, तो उसमें से पैसा हमको भी दीजिए। तो सार्वजनिक ऋण का बंटवारा हुआ। पाकिस्तान की मांग थी 1/4 धन की, तो 1/4 धन का मांग होते ही क्या हुआ, तन, तनाव का माहौल हो गया। लेकिन गांधी जी चाहते थे कि जाने दो, पाकिस्तान को 1/4 दे दो, ये गांधी जी का समर्थन था पाकिस्तान को। उब के गांधी जी की हत्या हो गई। जी हाँ, गांधी जी की हत्या हो गई 30 जनवरी 1948 को। कहाँ हुई थी? बिरला भवन नई दिल्ली में नाथूराम गोडसे द्वारा। देखिए, कम से कम शब्दों में मैंने पूरा पूरी चीज़ों को बयां करने का प्रयास किया है और मैं अभी आपको बताऊंगा कैसे बंटवारा हुआ था, आपको समझना है, उसको ध्यान में रखना है। जब गांधी जी की मृत्यु हो गई तो जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया। ये प्रश्न कई बार आया है, किसने कहा था हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? जवाहरलाल नेहरू ने। उसके बाद 4 फरवरी 1948 को क्या किया गया, आरएसएस को प्रतिबंधित कर दिया गया। आरएसएस से ही संबंधित थे नाथूराम गोडसे, तो आरएसएस को जो है बोला गया नहीं तो आतंकवादी है लोग, इसको प्रतिबंधित कर दिया गया। लेकिन ये प्रतिबंध उन ज़्यादा समय तक नहीं रहा था, 7-8 महीने तक रहा था। उन्नीस सौ उनचास में इसको हटा दिया गया था।
भारत में शरणार्थी केंद्र कहाँ कहाँ थे? लाजपत नगर दिल्ली में, राजेंद्र नगर दिल्ली में, पंजाबी बाग दिल्ली में, तीन जगह। सभी सीमा से सटे जितने भी राज्य शहर थे लगभग सभी में थे। पूर्वी पाकिस्तान के शरणार्थी कहाँ कहाँ रहे थे? पश्चिम बंगाल, असम, त्रिपुरा, कुछ अंडमान निकोबार में भी बसाए गए। तो इस तरह से शरणार्थियों का जो है केंद्र बना के उनको विस्थापित करने का प्रयास किया जा रहा था। जरा इस चीज़ पर ध्यान देंगे, कैसे बटा था, कैसे पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था, कैसे चुनौती सामने आई थी। तो चलिए इसको मैं डिस्कस कर रहा हूँ आपके सामने, आपको ध्यान से समझना। ये हमारे पास भारत का नक्शा है। ये भारत का नक्शा जो है, जब पाकिस्तान साथ में था तो ये जो एरिया दिख रहा है आपको, ये पूरा भारत था। भारत से बस सीमा लगती थी अफगानिस्तान की, तो ये पाकिस्तान बन गया। ये ब्लैक से मैंने पाकिस्तान, ये रेड क्लिफ लेक रेखा है। अब इसमें समस्या कहाँ थी, देखिए ये जो था ना बंगाल, जो अभी बंगाल आप देख रहे हैं, ये पश्चिम, ये पश्चिम बंगाल है ये, और बांग्लादेश पूर्वी बंगाल था, है ना। ये पूरा बंगाल का क्षेत्र था, ये पूरा। तो पश्चिम बंगाल में क्या था कि हिंदू की संख्या ज़्यादा थी, पूर्वी बंगाल में मुस्लिम बहुत अधिक थे, है ना। तो ये एरिया में जब बंटवारा हुआ तो पूर्वी बंगाल जो है ये सटा हुआ था भारत से, तो ये मिल गया भारत को। देखिए पूर्वी बंगाल मिल गया भारत को। पूर्वी बंगाल में क्या था, अट्ठाईस हज़ार वर्ग मील का क्षेत्र था, अट्ठाईस हज़ार मील स्क्वायर का क्षेत्र था। मुस्लिमों का अनुपात कितना था, 5.3 मिलियन, 21.2 मिलियन। मतलब कि मुस्लिम जो थे कितने थे, 21.2 मिलियन में केवल कितने थे, 5.2 मिलियन, लगभग एक चौथाई, है ना। यानी मिलियन मतलब 10 लाख होता है, तो समझ जाइए कि 5.3 मिलियन मतलब तिरपन लाख, और यहाँ पे दो करोड़ बारह लाख, दो करोड़ बारह लाख में तिरपन लाख मुस्लिम थे, यानी 21.2 मिलियन में 5.3 मिलियन मुस्लिम थे। तो कम थे मुस्लिम, तो ये भारत को दे दिया गया। बांग्लादेश देखिए, ये बांग्लादेश जो है ये पहले पाकिस्तान था, बाद में बांग्लादेश बना उन्नीस सौ इकहत्तर में। तो ये बांग्लादेश जो है ये पाकिस्तान था, तो पाकिस्तान का ये क्षेत्र था ज़्यादा, उनचास हज़ार चार सौ, जहाँ पश्चिम बंगाल कितना है अट्ठाईस हज़ार, बांग्लादेश कितना है उनचास हज़ार चार सौ, ये पूर्वी पाकिस्तान था। इसमें मुस्लिम संख्या ज़्यादा थी। देखिए उनचालीस पॉइंट वन जीरो मिलियन में सत्ताईस पॉइंट सात जो थे मुस्लिम थे, सत्ताईस पॉइंट सात मुस्लिम थे, उनचास हज़ार चार सौ वर्ग मीटर क्षेत्र। तो ये वैसे ही कर दिया गया, पश्चिम बंगाल भारत, पूर्वी बंगाल पाकिस्तान। देखिए पश्चिमी वैसे ही पंजाब में भी किया गया, पश्चिमी पंजाब पाकिस्तान बन गया। अब देखिए यहाँ, यहाँ देखिए ये पूर्वी पंजाब है, ये पश्चिमी पंजाब है। पश्चिमी पंजाब का जो एरिया था वो था बासठ हज़ार मील स्क्वायर। कितना था? बासठ हज़ार मील स्क्वायर। और यहाँ पे पंद्रह दशमलव सात मिलियन में ग्यारह दशमलव पाँच मिलियन मुस्लिम थे।
मैंने मुस्लिमों का अनुपात ही यहाँ दिया है। 15.7 मिलियन में कितने थे? 11.5 मिलियन मुस्लिम थे। मतलब देखिए कितना, लगभग 90 परसेंट, एट्टी फाइव परसेंट मुस्लिम थे। तो ये मुस्लिम बहुल एरिया भी था पश्चिमी पंजाब, और बाहर भी पड़ता था, तो इसको पाकिस्तान को दे दिया गया। क्षेत्र कितना था? बासठ हज़ार वर्ग मील। वहीं पे पूर्वी पंजाब में सैंतीस हज़ार वर्ग मील था जो भारत के क्षेत्र में पड़ा। इसमें क्या था? 12.6 मिलियन में 4.37 मिलियन, लगभग एक तिहाई यहाँ भी मुस्लिम थे। 12.6 मिलियन में 4.37 मिलियन मुस्लिम थे। तो ये क्षेत्र पूर्वी पंजाब बना, ये भारत में रह गया और पश्चिमी पंजाब पाकिस्तान में चला गया। देख रहे हैं ना कहाँ कहाँ कैसे कैसे बंटवारा हो रहा है, है ना। तो ये दो जगह का बंटवारा बड़ी मुश्किल था। इसी में वो हैदराबाद था, वो इतना कूद रहा था कि हम चल जाएंगे पाकिस्तान में चल जाएंगे, नहीं संभव था, सैनिक कार्रवाई द्वारा मिला लिया गया। तो ये जो था यहाँ देखिए, पश्चिमी पंजाब पाकिस्तान, पूर्वी पंजाब भारत, पश्चिम बंगाल भारत और पूर्वी बंगाल पाक। भारत के नक्शे के अकॉर्डिंग जो भारत के अंदर है वो अंदर रह गया, बाहर वाला क्षेत्र जो है रह गया। हमेशा याद रखिएगा पाकिस्तान के एरिया में बड़ा क्षेत्र पड़ा था और उस एरिया में मुस्लिम भी अधिक थे। तो इस डेटा को अगर आप याद रखिएगा तो अगर मैप लेके दर्शाइएगा तो आपको जो है एक अच्छा मार्क्स मिल सकता है। मैप में दर्शाना, ये रेड क्लिफ लेकर रेखा दर्शाना, तो ये बहुत बड़ी चीज़ होती है। मैप से समझना, ये सारा डेटा किताब में लिखा हुआ था, लिखा हुआ पढ़िएगा फिर भूल जाइएगा, आपको लिखे हुए को रटना नहीं है, ठीक है ना, बस इसको देख लेना है। छोटा सा चैप्टर था, ख़त्म हो गया। अब हम लोग भारतीय रियासतें पढ़ेंगे। देखिए मैंने यहाँ लिखा है अध्याय चौंतीस भारतीय रियासतें। मैं इसमें थोड़ा सा समय लूँगा, एक बार मैं दो चैप्टर लाऊंगा, लेकिन इससे पहले मैं लुसेंट का वीडियो लाऊंगा, वो थोड़ा सा लेट चल रहा है। भारतीय Railway से भी ले, लेट चलती है, लुसेंट अभी कंप्लीट नहीं है, इसीलिए ये देखिए लुसेंट का नोट्स अभी कंप्लीट नहीं है दोस्तों, तो थोड़ा सा ही हुआ है। खैर ये कंप्लीट होते ही मैं जल्दी से वीडियो लाने का प्रयास करूंगा। तब तक आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट ज़रूर कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, दोस्तों तक पहुंचाइए, और जितना पढ़िएगा उतना ही अच्छा। एक पैकेज अगर तैयार हो गया ना हमारा आ, इसका लुसेंट और स्पेक्ट्रम का, तो बहुत एक रीढ़ की हड्डी आपके पास हो जाएगी। तो बस बने रहिए लगातार। Thank you very much. शुभ रात्रि।